नमस्कार में प्रद्यम्नति बारी आप सभी के समक्ष पस्थित हूं मित्रों आज हम बात करेंगे कि मकर लगन के बारहों भाव में गुरू का क्या फल होगा मित्रों यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में यानि कि यहां पर यदि दस नमबर की गिंती लिखी हुई है तो आपकी मकर लगन है और यदि आपकी मकर लगन है तो ये गुरू का फल आपके लिए है तो आईए जान लेते हैं कि आपकी कुंडली में गुरू कहां पर ब कि मित्रोयदी मकर लगन में गुरु प्रथम भाव मेंई हैं तो जातक बुद्ध्धिमान विवेकी धार्मिक हो जातक समाज में मान संबान पद प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगा जातक को अपने भाई बहनों का सुख सहयोग मिलेगा जातक को अपने जीवन साथी का सुख सहयोग मिलेगा जातक को संतान सुख भी अच्छा मिलेगा परन्तु जातक का जीवन बहुत जादा संघर्ष मैं होगा जातक को अपने जन्मिस्थान से दूर जाकर के सफलता मिलेगी जातक बहुत महनती होगा कोई भी काम के लिए जादा महनत करेगा और जातक को अपने महनत का पूरा फल नहीं मिलेगा जातक अपने ग्यान का प्रयोग दूसरों पर रौब जाड़ने में करेगा जातक कोई भी काम अचानक से करेगा आश्च जातक की वानी प्रभावसाली होगी जातक अपने परिवार की जिम्मेदारी उठाने वाला होगा जातक अच्छा ब्यापारी अथवा अच्छा डॉक्टर बन सकता है जातक को अपने कारे छेत्र में अच्छा लाब होगा परन्तु जातक को अपनी पैत्रिक संपत्ती जातक पैसे बचाने की खूब कोसिस करेगा परन्तु जातक पैसे बचा नहीं पाएगा जातक का धन संचित नहीं हो पाएगा आईए तीसरे भाव में चलते हैं मित्रदी तीसरे भाव में गुरु बैठे हो तो जातक बहुत महनती साहसी होगा जातक को अपने भाई बहनों का सुक सहयोग मिलेगा जातक अपनी महनत से बड़ी सफलता हासिल करेगा जातक नेतिवान इमानदार होगा जातक को अपने जीवन साथी का सहयोग मिलेगा जातक क आये के स्रोत भी अच्छे बनेंगे परन्तु जातक का धन खर्च बहुत होगा लेकिन जातक का पैसा जातक के हित में ही खर्च होगा जातक को अपने भाग्य का साथ मिलेगा जातक के भाई बहनों को जातक से लाब होगा जातक के पास में पैसे हमेशा आते रहेंगे आये इसाथ रूंत ही भाव जातक बुद्धिमान होगा जातक प्रभावसाली व्यक्तित्तोवाला होगा जातक अच्छा सलाहकार बन सकता है जातक धार्मिकोगा जातक जातक को अपने ज्यान से अपनी बुद्धी से हमेशा लाब होता रहेगा जातक अपने जन्मिस्थान से दूर जाकर के अच्छी सफलता प्राप्त करेगा जातक के आयके स्रोत अच्छे बनेंगे जातक उच्चपद प्राप्त करेगा जातक को अपने भाग्य का साथ मिलेग परम्तु यदि गुरू और सुक्र तातकालिक सत्रों हों यानि कि गुरू यहां बैठे हों और शुक्र पीछे के तीन घर और आंगे के तीन घरों को छोड़ करके अन्य घरों में बैठे हों अथवा यहां पर गुरू अकेले बैठे हों तो ऐसी स्थिति में जातक को संतान जातक के बच्चे जातक से दूर रहेंगे अथवा जातक के अपने बच्चों से मतभेद होंगे आईए छठे भाव में चलते हैं मित्रदी छठे भाव में गुरु बैठे हो और लगने सनी बलबान हो तो यहां पर गुरु विप्रीत राजियोग बनाएंगे अतह जातक सत्र बलबान ना हो तो जातक को स्वास्थ संबंधी समस्या होंगी विशेश रूप से जातक को पेट से संबंधी समस्या हो सकती है जातक आलसी होगा जातक सुस्त होगा जातक लापरवा होगा जातक धन बचाने की बहुत कोसिस करेगा परन्तु जातक धन संचाय नहीं कर पाए मित्रवय भाव में चलते हैं, वित्रयदी सात्वे भाव में गुरू बैठे हो तो यहाँ पर गुरू उलग नामक राजयोग बनाएंगे, अतह जातक का जीवन साथी सुन्दर सुसील संसकारी होगा, जातक प्रभावसाली व्यक्तित वाला होगा, जातक समाज में सम्मानित होगा, जातक को अपने भाई बहनों का सुख मिलेगा, जातक बड़ा ब्यापारी हो सकता है, जातक धनवान होगा, जातक की वानी तेजस्व होंगे जातक के पास में पैसा बहुत आएगा परंतु जातक का पैसा बचेगा नहीं जातक बहुत महनती होगा आईए अस्टमभाव में चलते हैं मित्रयदी अस्टमभाव में गुरू बैठे हो लगने सनी बलवान हो तो यहां पर भी गुरू विपरीत राजियोग बनाएंगे अतह जातक दीरगायों होगा जातक को भूमी भवन बाहनादी का सुख मध्यम मिलेगा जातक की उपर जिम्मेदारी जादा होगी जातक का धन संचित नहीं हो पाएगा जातक का पैसा बहुत खर्च ह जातक तंत्रमंत्रादी गुप्त विद्याओं में रुची रखने बाला होगा जातक को अपने पढ़ाईं का जादा लाभ नहीं हो पाएगा परंतु जातक को स्वास्थ संबंधी समस्याen होंगी जातक मैहनती होगा परंतु जातक को अपनी महनत का पूरा फल नहीं मिले परन्तु जातक के पास में पैसा हमेशा कहीं न कहीं से आता रहेगा जातक यदि आध्यात्म से जुड़ा रहेगा तो जातक को लाब होता रहेगा आईए नवंभाव में चलते हैं मित्रयदी गुरूप नवंभाव में बैठे हो तो जातक बिद्वान ग्यानी सिध्धान्त बादी होगा जातक यात्राएं करने बाला होगा जातक प्रभावसाली व्यक्तित बाला होगा जातक समाज में सम्मानित होगा जातक महनती होगा जातक को अपने भाई बेहनों का सु इतिकार हो सकता है जातक भाग्यबान होगा जातक को संतान सुख भी अच्छा मिलेगा जातक को अपनी बुद्धी से अपनी विद्या से हमेशा लाब होता रहेगा यदि यहां पर बुद्ध भी साथ में बैठे हो तो जातक प्रवल भाग्यबान होगा जातक के भाग्य से ही सब काम बन जाएंगे आईए दशंभाव में चलते हैं मित्रवधी दशंभाव में गुरु बैठे हो तो जातक को मकान बाहन प्रॉपटी यादी का अच्छा सुख मिलेगा जातक का कुटुम बड़ा होगा जातक का धन खर्च भी जादा होगा जातक डॉक्टर बकील जोट स की अथवा सलाहकार बन सकता है जातक धर्म से जुड़कर के भी लाभ कमा सकता है जातक समाज में सम्मानित होगा जातक बहुत महनती होगा जातक अपनी महनत से खूब लाभ कमाएगा जातक अपनी महनत से प्रॉपटी बनाएगा जातक धनवान होगा परंतु यदि और सुक्र आपस में तातकालिक सट्रू हो यानि कि गुरू यहां बैठे हो और सुक्र पीछे के तीन घर और आंगे के तीन खरों को छोड़ कर partly अन्य घरों में बैठे हूँ पार अथवा नौकरी में अच्छा लाब हों जातक को अपने भाई बहनों का सुख मिलेगा परंतु जातक के अपने भाई बहनों से थोड़े मत्वेद भी होंगे जातक का पैसा खूब खर्च होगा लेकिन जातक पैसा हमेशा कमाता एड़े जातक को अपनी मेहनत से अच्छा लाब होगा जातक के पास में पैसा हमेशा आता रहेगा जातक को संतान सुह भी अच्छा मिलेगा जातक का बैवाहिक जीवन सुधमय होगा जातक को प्रॉपर्ट्य यादी का अच्छा परम्तु यदि यहां पर गुरु अकेले बैठे हो तो जातक की आय में उतार चढ़ाओ बना रहेगा आईए द्वादस भाव में चलते हैं मित्रयदी द्वादस भाव में गुरु बैठे हो तो जातक नौकरी अथवा व्यापार के लिए विदेश जा सकता है जातक धार्मिक होगा जातक धर्मकारियों में अपना धन खर्च भी करेगा जातक बहुत महनती होगा जातक बीरगायों होगा जातक को भूमी भवन बाहन आदी का अच्छा सुख मिलेगा जातक अपनी महनत से प्रॉपटी बनाएगा जातक को कोट का चहरी आदी में सफलता मिलेगी जातक अपनी मेहनत से बड़ा धनवान बनेगा जा तक को मेहनत से सफलता मिलेगी मित्रों आज हमने जाना कि मकर लगन के बारहों भाव में गुरू किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे मित्रों यहां से जो गुरू का फल बताया गया है ये गुरू का फल गुरू की दसा अंतर दसा प्रत्यंतर दसा में घटेगा आज के लिए बस इतना ही आसा करता हूं कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी नमस्कार